खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और ABP News को सब्सक्राइब कीजिए।
सनसनी। शराब की बोतल में chuhe marne ka jahar, शराब कांड पर बड़ा खुलासा। क्या है जहरीले जाम का पूरा सच?
जाम से जाम टकराए और कुछ ही घंटे में लाशों के ढेर लग गए। जिसके भी गले के नीचे शराब की घूंट उतरी वो मौत का निवाला बन गया। यह खौफनाक हकीकत है देश को हिला देने वाले शराब कांड की, उस शराब कांड की जिसके कहर ने UP और उत्तराखंड में सत्तर से ज्यादा लोगों की जिंदगी छीन ली। सनसनी में आज देखिए शराब कांड से जुड़ा सबसे बड़ा खुलासा।
लकत गया, मेरा बिल गया, मैं क्या करूं दारू पी का, मेरा घर उजड़ गया।
मेरा सारा छत्ता हमारा घर तो बाहर काट दा, बहुत दुखी मैं भी परेशान हूँ ज्यादा ही।
मेरा जक्कत एक, अरे मेरा दो महीने दो साल का एक जक्कत, मैं क्या कर लूं, मेरा घर उजड़ गया।
उसके बगैर भाई कुछ मिल नहीं रहा जी, बच्चे बने बेचारे तो बुरा हाल हो रहा है हाँ तो सबका।
रिश्वत ले और छोड़ दा पुलिस वाले रिश्वत ले, और मेरे जाग मेरा घर उजड़ गया।
ये जहरीली शराब के कहर की तस्वीरें हैं। ये उस शराब कांड का कहर है जिसने उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में सत्तर से ज्यादा लोगों की जिंदगी छीन ली।
की ये तस्वीर आप देख सकते हैं कि ये जो इमरजेंसी यूनिट है, इमरजेंसी वार्ड है, यहाँ पर कल से ही लगातार जहरीली शराब पीने की वजह से जो लोग बीमार हुए उनके आने का तांता लगा हुआ है और परिजन आप देख सकते हैं कि रोते बिलखते जो परिजन हैं वो आपको नजर आएंगे और मौत का जो ये आंकड़ा है ये रुकने का नाम नहीं ले रहा।
ये उस शराब कांड का कहर है जिसकी डरावनी कहानी ने पूरे देश को हिला कर रख दिया।
बेहद दर्दनाक हादसा है और कुल मिलाकर Saharanpur में अभी तक छियालीस मौतों का आधिकारिक आंकड़ा सामने आया है और यह आंकड़ा बढ़ने की आशंका जो है वो लगातार बनी हुई है।
बहुत दुखी परेशान है, छत्ता हमारा घर तो बाहर काट दा, बहुत दुखी मैं भी परेशान हूँ ज्यादा ही। घर में बढ़न देता, बहुत बहुत परेशान हूँ, घर में कुछ भी सामान नहीं देता, दारू पियो जितना कमावा।
क्या करेंगे हम, क्या करेंगे, हमारा पल्ला हमारा पल्ला।
बंद करो दारू।
खाली हो गया, मेरा जक्कत गया।
उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के कई सीमावर्ती इलाकों में जहरीली शराब का ऐसा कहर टूटा कि गांव के गांव मातम में डूब गए।
के एक शख्स की जहरीली शराब पीने की वजह से मौत हुई है। तमाम गांव वाले, रिश्तेदार आप देख सकते हैं कि तांता लगा हुआ है, क्योंकि इतनी दुखद घटना है, इतनी बड़ी घटना है कि पांच लोगों की मौत एक गांव से होती है।
कई गांव ऐसे हैं जहां घरों में पिछले चौबीस घंटों से चूल्हे नहीं जले।
न एक रोटी के देनिहार केहू बा, न कजिया करे के केहू सहारा बाटे। कहाँ से कजिया करे, कहाँ से अपना बाबू लोग के पढ़ाए लिखाए, रोटी दू रोटी खियाए, केहू हमरा के देनिहार सहारा नहीं खे।
हर तरफ दर्द है, मातम है, औरतों और बच्चों की चीखें हैं जो कलेजे को चीर देती हैं। न जाने कितने घरों की खुशियां छिन गई हैं, न जाने कितने बच्चों का भविष्य अंधकार में डूब गया है। जहरीले जाम ने न जाने कितने परिवारों को पूरी तरह से उजाड़ दिया है।
पूरे इलाके में मातम पसरा है। कई घर ऐसे हैं जहां एक साथ कई लोगों की अर्थियां उठी, एक साथ कई चिताएं जली, पूरा का पूरा गांव शमशान में तब्दील हो गया। यह सब हुआ शराब के अंदर चूहे मारने वाले जहर की मिलावट से। शराब कांड के साथ चूहे मारने वाले जहर के कनेक्शन की पूरी कहानी भी हम बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको दिखाते हैं कि UP और उत्तराखंड के किस किस इलाके में टूटा है जहरीले जाम का कहर।
Saharanpur में छियालीस लोगों की मौत,
हम क्या करेंगे, हमारा पल्ला हमारा पल्ला खाली हो गया।
हरिद्वार में बीस लोगों की मौत, कुशीनगर में ग्यारह लोगों की मौत। उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के अलग अलग गांवों में रहने वाले सतहत्तर लोग जहरीले जाम का शिकार बन गए। मरने वालों की गिनती किसी भी वक्त बढ़ सकती है, क्योंकि दर्जनों लोग अब भी अस्पताल में जिंदगी की जंग लड़ रहे हैं। जहरीली शराब का सबसे ज्यादा कहर बरपा है UP और उत्तराखंड के दो सीमावर्ती जिलों में। शुरुआती तहकीकात में पता चला है कि उत्तराखंड के हरिद्वार में शराब की बोतल में मौत परोसी जा रही थी। हरिद्वार के गांव बलूपुर में धड़ल्ले से कच्ची शराब बेची जा रही थी। उसी जहरीली शराब की चपेट में आ गया UP का जिला Saharanpur.
ये बाउंड्री अबटिंग है, ऑलमोस्ट छः सात किलोमीटर की रेंज में सारे गांव आते हैं। ये लोग सब लोग वहां जाते थे। वहां पर एक व्यक्ति नैनू की मृत्यु होने के चलते उनके परिवार में मृतक का तेरही भोज किया गया। ये लगभग दो ढाई बजे से खाना स्टार्ट हुआ और शाम को सात साढ़े सात बजे तक चलता रहा। उसमें यहाँ के कई लोग जो वहाँ मजदूरी करते थे वो लोग भी गए थे और कई लोगों को यहाँ से बुलाया गया था, निमंत्रण दिया गया था। उन लोगों ने वहाँ खाना खाया। खाना खाने के बाद शराब का कंजम्पशन किया। एक दो लोगों की डेथ तो वहीं हुई और रास्ते में आते हुई।
पता चला है कि जितने भी लोग जहरीली शराब की चपेट में आए हैं, उनमें से काफी तादाद ऐसे लोगों की है जो बलूपुर गांव में तेरहवीं के भोज पर इकट्ठा हुए थे। ज्यादातर लोग आसपास के गांव से वहां पहुंचे थे। गांव वालों का कहना है कि उसी दौरान मेहमानों को कच्ची शराब परोसी गई और कुछ ही घंटे बाद शराब पीने वाले लोगों की तबीयत बिगड़नी शुरू हो गई। कई लोगों को तो अस्पताल पहुंचाने का मौका भी नहीं मिल पाया, उससे पहले ही उनकी मौत हो गई।
फिर तबीयत कब खराब हुई उनकी?
दो एक बजे।
दो एक बजे के आसपास।
फिर नागड़ ले गए, नागड़ तो जवाब दे दे, फिर Saharanpur ले गए, Saharanpur भर्ती नहीं करा, फिर वहीं वापसी ले गए।
एक साथ कई लोगों की तबीयत खराब होने से पूरे इलाके में हड़कंप मच गया। देखते ही देखते हरिद्वार के तमाम अस्पताल मरीजों से भर गए। यही हाल Saharanpur और कुशीनगर में भी था। जिन मरीजों की हालत गंभीर थी उन्हें मेरठ रेफर किया गया, लेकिन उनमें से कई लोगों को बचाया नहीं जा सका।
मेरठ मेडिकल कॉलेज में कल हम लोगों के यहाँ से कुल अट्ठारह केसेस रेफर किए गए थे मेरठ मेडिकल कॉलेज की तरफ से, और अभी वहाँ के एस एस पी साहब की तरफ से जो एक मैसेज दिया गया है, कुल वहाँ पर सत्ताईस लोगों को रेफर किया गया है और अलग अलग जनपदों से है। उसकी डिटेल अभी एस एस पी साहब देंगे भी। उसमें हरिद्वार से भी कई लोग भर्ती हुए हैं जिनकी डेथ हुई है। टोटल डेथ हमारे यहाँ से Saharanpur से जो रिपोर्टेड है अभी तक की, हमारे पास जो फिगर आई है वो ग्यारह है वहां पर, जिनका पोस्टमार्टम हो गया है।
कच्ची शराब ने जिन लोगों की जिंदगी छीन ली उनमें से ज्यादातर गरीब मजदूर थे। उन्हें क्या पता था कि नशे की तलब में वो जहर का जाम पी रहे थे। उन्हें क्या मालूम था कि जहरीली शराब के दो घूंट उनकी पूरी जिंदगी को ही गटक जाएंगे। जहर के जाम ने गांव-गांव में लाशों के ढेर लगा दिए। उत्तर प्रदेश के Saharanpur जिले का ये वो बदनसीब गांव है जहां जहरीली शराब पीने से पंद्रह लोगों की मौत हो गई। मौत के मातम ने इस गांव को शमशान में तब्दील कर दिया है।
बीते छत्तीस घंटों में Saharanpur के इस उमाही गांव में पंद्रह लोगों की जहरीली शराब पीने की वजह से मौत हो चुकी है। पूरे के पूरे गांव में मातम पसरा हुआ है। तकरीबन आठ हज़ार की आबादी वाले इस गांव में रोजाना सुबह हंसते खेलते बच्चों की जो खिलखिलाहट है उसके साथ में सुबह होती थी। दिन भर बच्चे खेलते कूदते थे, दौड़ते भागते थे, लेकिन अब इस गांव में पसरा है तो सिर्फ और सिर्फ सन्नाटा चारों ओर सुनाई देती है तो मातम की आवाज, रोती हुई महिलाओं की आवाज और बिलखते हुए पुरुषों की जो आवाज है वो इस गांव में सुनाई देती है। और इसकी वजह सबसे बड़ी यही है कि बीते छत्तीस घंटों के दौरान Saharanpur के इस उमाही गांव में पंद्रह लोगों की जहरीली शराब पीने की वजह से मौत हो चुकी है।
तकरीबन आठ हजार लोगों की आबादी वाला ये गांव रोजाना हंसते खेलते बच्चों की किलकारियों से गूंजता था, लेकिन अब इस गांव में घर घर में कोहराम मचा है। गांव की औरतें, बच्चे, बुजुर्ग और नौजवान सब के सब सदमे में हैं।
क्या कहना चाहती हैं, इतना बड़ा हादसा है, आप लोगों की क्या मांग है सरकार से? इस तरीके से जैसे पूरे इलाके में अम्मा ये शराब बिकती है, इतने परिवार उजड़ गए, पंद्रह लाशें एक साथ गांव से उठती हैं, इससे दुखद घटना कुछ और हो नहीं सकती।
हो नहीं सकती जी।
sharab kand ने Saharanpur के उमड़ी गांव पर ऐसा ही कहर बरपाया है जिसकी भरपाई आने वाली कई पीढ़ियां भी नहीं कर पाएंगी। इस गांव में रहने वाले पिंटू के घर से पांच जनाजे उठे। पूरे इलाके में चर्चा है कि पिंटू कच्ची शराब बेचता था, लेकिन मौत जब आती है तो नाम और पता पूछकर नहीं आती। जहरीली शराब के कहर से पिंटू खुद भी बच नहीं पाया। कच्ची शराब में मिलावट के जहर ने पिंटू समेत उसके परिवार के पांच लोगों की जिंदगी पर मौत की मुहर लगा दी। इतना ही नहीं, छठा शख्स अस्पताल में जिंदगी की लड़ाई लड़ रहा है।
शराब की हर बोतल पर एक चेतावनी लिखी होती है कि शराब पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है। इसके बावजूद लोग न जाने क्यों शराब पीते हैं। और कच्ची शराब पीकर जिन लोगों ने अपनी जिंदगी गंवा दी, उन्होंने तो सपने में भी नहीं सोचा था कि उसमें जहर की मिलावट थी। जी हां, शराब में थी रेड पॉइजन यानी चूहे मारने वाले जहर की मिलावट। चूहे मारने वाले जहर की कहानी ने सारे शहर में फैला दी है सनसनी।
जिस जहरीली शराब ने UP और उत्तराखंड में सत्तर से ज्यादा लोगों की जिंदगी छीन ली, उसके बारे में हुआ है एक बड़ा खुलासा।
खुलासा ये कि कच्ची शराब में नशा बढ़ाने के लिए मिलाया गया था रैट पॉइजन। जी हां, सही सुना आपने, रैट पॉइजन यानी chuhe marne ka jahar। ये सनसनीखेज खुलासा शराब कांड की तहकीकात में जुटी पुलिस की शुरुआती जांच में हुआ है।
इस तरह से अभी जो फिलहाल इनिशियली जो डॉक्टर्स कह पा रहे हैं थर्टी फाइव केसेस को, तो वो भाई सिम्टम्स वो कह रहे हैं अल्कोहल अल्कोहलिक हो सकता है, बट अल्कोहल उसके अलावा भी ये पॉइजनिंग का भी सस्पेक्ट कर रहे हैं डॉक्टर्स।
सर, जो आपने रेड पॉइजन की बात कही थी, तो रेड पॉइजन के बारे में कितना कंफर्मेशन है अभी?
अभी जो जो भालूपुर में हमारे टीम डेरा डाला हुआ है, वो जो कैंप कर रहे हैं वहाँ पे जो लगातार दबिशें जारी है, उनको जो उनके लोकल ने ये कहा है, वहाँ के लोकल जो ट्राइब्स होते हैं वो ये जो जो काम करते हैं शराब की, वो शराब को तेज बनाने के लिए कभी केमिकल सब्सटेंस, कभी उसमें रैट पॉइजन भी एक one of the chemical substance ये मिला सकते हैं, मिलाते हैं कभी।
अपनी जांच को किसी नतीजे तक पहुंचाने के लिए पुलिस ने मृतकों के विसरा सैंपल फॉरेंसिक लैब में भेजे हैं। पुलिस को उम्मीद है कि विसरा जांच रिपोर्ट से शराब कांड का पूरा सच सामने आ जाएगा। आला अफसरों ने ABP news के कैमरे पर कबूल किया है कि जिन लोगों की मौत कच्ची शराब पीने की वजह से हुई है, उनकी पूरी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद शराब कांड से जुड़े कई राज बेपर्दा हो सकते हैं। सबसे बड़ा राज तो यही है कि कच्ची शराब में रैट पॉइजन यानी चूहे मारने वाले जहर की मिलावट कैसे की जा रही थी और यह मिलावट कौन कर रहा था। गैर कानूनी ढंग से जहरीली शराब तैयार करने और शराब की उस खेप को बेचने वाले शैतानों को बेनकाब करने के लिए पुलिस ने अकेले Saharanpur में ही बीस से ज्यादा एफ I R दर्ज की हैं। उत्तराखंड पुलिस के साथ एक जॉइंट ऑपरेशन चलाया जा रहा है।
हम लोगों ने अभी तक तीन थानों में इस रिलेटेड घटनाओं को लेके एफ I R लिखा है, जिसमें साठ सिक्सटी ए जो धारा लगी है जिसमें फांसी की सजा है, और इसमें तहरीर काफ़ी जो जो भी हुआ है पूरा विस्तार से लिखा है। और इसके अलावा जो अन्य जगहों पे जो भी हमारे पास मौजूद जानकारी है उसमें प्रायोरिटी बेसिस पे हम लोगों ने कार्रवाई किया और तीस लोगों की गिरफ्तार किया है। ट्वेंटी फाइव एफ I R लिखा गया अलग अलग धाराओं में, एक बट्टी पकड़ा गया है, तमाम सामान कॉन्फिस्केट किया, अंग्रेजी शराब भी पकड़े गए हरियाणा मार्के के, और देसी पौवे भी पकड़े गए हैं। इसके अलावा लगातार हम लोग जो हरिद्वार की टीम के साथ जॉइंट ऑपरेशन कर रहे हैं, वो उनके बॉर्डरों के गांव में जो बालूपुर और अन्य गांव में जो इस तरह की शिकायत है उनके जंगलों में भी हम लोग कोमिंग कर रहे हैं।
जहरीली शराब कांड की जांच में जुटी पुलिस ने आनन फानन में कार्रवाई करते हुए तीस से ज्यादा लोगों को हिरासत में लिया है। पुलिस की कार्रवाई पर लोगों का कहना है कि पुलिस अगर पहले हरकत में आई होती तो लोगों की जिंदगी बच सकती थी। लोग खुलेआम कह रहे हैं कि पूरे इलाके में धड़ल्ले से जहरीली शराब बिकती है और पुलिस सब कुछ जानती है।
शराब को तकरीबन ऐसे तीन चार साल से देखते आ रहे हैं अवैध शराब, और यहाँ पर है ना पुलिस प्रशासन कुछ नहीं करता। पुलिस प्रशासन ये है कि यहाँ पर रिश्वत लेता है, अगर कोई शिकायत करता है तो आते हैं चले जाते हैं रिश्वत लेके।
चार साल हो गए तकरीबन यहाँ बिक्री होते हुए, देख रहे हैं, काफ़ी लोग देख रहे हैं इस चीज़ को, लोगों ने शिकायत भी की लेकिन उसका कोई फर्क नहीं पड़ा।
सर यहाँ पर शराब बेचते हैं गांव में लोग, उसका थोड़ा कुछ लोग उनकी शिकायत भी करते हैं, लोग शिकायत करते हैं, उनके पैसे लेते हैं और छोड़ देते हैं।
यहाँ पे और भी जगह मिलती थी शराब, यहाँ पे सरकार ने कोई इससे ऑप्शन नहीं उठाए। वहाँ हमारे यहाँ पर पुलिस वाले भी हफ्ता मानते हैं।
जाहिर है जिस शराब कांड ने सतहत्तर लोगों की जिंदगी छीन ली, वो दो राज्यों की पुलिस और पूरे प्रशासनिक सिस्टम की नाक के ठीक नीचे हुआ। लोग इल्जाम लगा रहे हैं कि पुलिस वालों की मिली भगत और साठ गांठ से ही जहरीली शराब बेच रहे हैं मौत के सौदागर।
बीते तीन से चार साल से इसी तरीके से पूरा का पूरा ये गोरख धंधा चल रहा है। पूरे के पूरे कुएं में भांग पड़ी हुई है और अच्छे तरीके से सबको मालूम है कि कहां पर शराब बनती है, कहां से शराब आती है, किन किन गांव में बंटती है, कौन कौन डीलर है, कौन कौन सब डीलर है, पूरा नेटवर्क बना हुआ है और कौन कौन गांव में रिटेल सेल करते हैं। एक तरीके से पूरा का पूरा बिजनेस मॉडल जो है वो इस अवैध शराब का डेवलप हो चुका था और बीते तीन से चार साल से चल रहा था। तमाम पुलिस के अधिकारियों को मालूम था, पुलिस वाले बाकायदा हफ्ता लेते थे।
शराब कांड में सत्तर से ज्यादा लोगों की मौत से पूरा सिस्टम हिला हुआ है। Saharanpur और कुशीनगर में कई पुलिस वालों और आबकारी विभाग के अफसरों पर गाज गिरी है। Saharanpur और कुशीनगर के जिला आबकारी अधिकारियों समेत इक्कीस लोगों को सस्पेंड किया गया है। कुशीनगर में चार पुलिस वाले और पांच आबकारी कर्मचारियों को भी सस्पेंड कर दिया गया है। Saharanpur में एक थाना प्रभारी समेत दस पुलिस वाले सस्पेंड किए गए हैं। वहीं उत्तराखंड में भी आबकारी महकमे के तेरह अफसरों और तीन पुलिस वालों पर गाज गिरी है। शराब की बोतल में chuhe marne ka jahar, शराब कांड पर बड़ा खुलासा। क्या है जहरीले जाम का पूरा सच?
शराब कांड में अब तक अस्सी से भी ज्यादा लोगों की मौत के बाद पुलिस पूरे एक्शन में नजर आ रही है। पुलिस ने ताबड़तोड़ कार्रवाई करके जहरीली शराब के कई गोदामों पर छापेमारी की है। सवाल यह है कि जब पुलिस को कच्ची शराब के तमाम ठिकानों की जानकारी थी तो अब तक हाथ पर हाथ धरे क्यों बैठी थी?
UP और उत्तराखंड में जहरीली शराब पीने से सतहत्तर लोगों की मौत के बाद जब पुलिस और प्रशासन हरकत में आया तो कई इलाकों में ऐसा मंजर देखने को मिला। अलग अलग इलाकों में गैर कानूनी ढंग से बनाई जा रही कच्ची शराब की खेप को कहीं पुलिस ने जब्त कर लिया तो कहीं जहरीली शराब के ड्रम जमीन पर उंडेल दिए गए।
यह है लखनऊ का मोहनलालगंज इलाका, जहां धड़ल्ले से अवैध शराब बनाने का गोरख धंधा चल रहा था। यहां से करीब दो सौ तीस लीटर अवैध शराब बरामद की गई है और अब तक ग्यारह लोगों को गिरफ्तार किया गया है। मुरादाबाद में पुलिस ने करीब एक हजार लीटर कच्ची शराब जब्त की है। कई सौ लीटर अवैध शराब को नष्ट कर दिया है। साथ ही शराब माफिया पर नकेल कसने के लिए ताबड़तोड़ गिरफ्तारियां की जा रही हैं। अवैध शराब से सबसे ज्यादा Saharanpur और कुशीनगर में मौतें हुई हैं, जिसके बाद Saharanpur की पुलिस अवैध शराब के कारोबारियों पर सख्त दिख रही है। लेकिन इस पूरी कवायद के बाद भी लोगों की जुबान पर एक ही सवाल है कि शराब कांड में मारे गए लोगों का कातिल कौन है और उन कातिलों को कब मिलेगी उनके गुनाहों की सजा। सनसनी के लिए रक्षित सिंह के साथ ब्यूरो रिपोर्ट।
वाकई हैरत की बात है कि शराब कांड के बाद पुलिस सीधे उन इलाकों में पहुंच गई जहां धड़ल्ले से जहरीली शराब बनाई जा रही थी। तो क्या पुलिस जहरीली शराब के कारोबार के बारे में सब कुछ जानती थी? क्या पुलिस इस भयानक शराब कांड का इंतजार कर रही थी? सनसनी में अभी बस इतना ही।
सनसनी। ये है ABP News, आपको रखे आगे।